हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं की हिंदी इकाई दो, पाठ दो, बेटी युग। बच्चों, इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर। लेसन को मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया है बहुत ही डिटेल में, सो आप ज़रूर देख लेना। जितने प्रश्न आप यहाँ पे देख रहे हो एक एक करके हम सारे प्रश्न इसमें देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तुम्हें रुपयों से भरा बटुआ मिल जाए तो इस विषय पर अपने विचार लिखिए। ये देखो यहाँ पे है, कल्पनात्मक लेखन है ये, ठीक है। ये आपको एग्जाम में आ सकता है, ये वाला क्वेश्चन है यहाँ पे। देखो यहाँ पे, यदि मुझे रुपयों से भरा बटुआ मिल जाए तो सबसे पहले मैं यह जानना चाहूँगा कि वह बटुआ किसका है। यदि उस बटुए में उसके मालिक के बारे में कोई जानकारी मिल गई, बटुआ यानी क्या होता है बच्चों, पर्स जो होता है, ठीक है। मान लो उसका फ़ोटो मिल गया, आधार कार्ड मिल गया या कुछ भी मिल गया तो पता चल गया ना कि उसका मालिक कौन है। जानकारी मिल गई तो मैं उस व्यक्ति को सूचित करूँगा या करूँगी, आप लड़की हो तो करूँगी लिखना है, ठीक है। उसे विश्वास दिलाऊँगा या दिलाऊँगी कि आपका बटुआ मुझे मिला है और मैंने उसे संभाल कर रखा है, आप आकर अपनी अमानत ले जाइए। यदि बटुए में उसके मालिक के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली तो अपने विद्यालय के शिक्षकों को दूंगा, उनसे निवेदन करूंगा कि यह बटुआ मुझे मिला है, आप इसके मालिक को सुपुर्द करने की कृपा करें। सुपुर्द यानी उसको सौंप देना, क्योंकि जिसका बटुआ गायब हुआ है हुआ होगा वह परेशान होगा। बिल्कुल। स्त्री शिक्षा पर इन पर क्या प्रभाव पड़ता है? स्वयं, परिवार, समाज, देश, क्या प्रभाव पड़ता है? देखो अभी हम स्वयं की बात करते हैं। इसका स्वयं, यदि यदि स्त्री शिक्षित होगी तो उसका जीवन स्तर अच्छा रहेगा, वह आत्मनिर्भर बनेगी यानी वह अपने पैरों पे रहेगी, समाज में उसका सम्मान होगा, वह अपने देश और समाज के लिए अपना योगदान देने में समर्थ होगी। परिवार, परिवार का भी हम देखते हैं, यदि स्त्री शिक्षित होगी तो वह अपने परिवार को भी शिक्षित बना सकती है, अपने परिवार को सही दिशा दिखा सकती है, अपने परिवार की आर्थिक मदद कर सकती है, सामाजिक कुरीतियों से बचा सकती है। अब हमने यहाँ पे देखा ये वाला, अब हम समाज के बारे में देखेंगे, ठीक है। अक्सर देखा जाता है कि महिलाएं तरह-तरह के अंधविश्वास एवं सामाजिक बुराइयों का शिकार हो जाती हैं। यदि स्त्री शिक्षित होगी तो समाज में जागरूकता लाकर सामाजिक उत्थान कर सकती है। अब हम देश के बारे में देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देश का ऑप्शन भी दिया हुआ है ना, एक मिनट मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखो लास्ट में देश। यदि स्त्री शिक्षित होगी तो देश में विकास की क्रांति आ सकती है। कहा जाता है कि देश पढ़ेगा तो देश आगे बढ़ेगा। शिक्षित स्त्री, ये स्त्री है, ठीक है, स्त्री देश में व्याप्त बुराइयों को दूर कर प्रगति पथ यानी उन्नति पथ पर, उन्नति के रास्ते पर अग्रसर हो सकती है। विचार मंथन, ये ऊपर में हमने क्वेश्चन देखा था। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ विषय पर एक अनुच्छेद लिखिए, एक पैराग्राफ आपको लिखना है, अनुच्छेद लेखन एग्जाम में आता है, बहुत ही ध्यान से ये सब देखना, ठीक है। हमारे देश में कालांतर से ही बेटा बेटी में अंतर किया जाने लगा था। कालांतर यानी बहुत पहले से। परिणाम यह हुआ कि लोग बेटी को विद्यालय ही नहीं भेजते थे, यानी स्कूल ही नहीं भेजते थे। कुछ लोग उसे गर्भ में ही मार डालते थे। यह एक सामाजिक बुराई बन चुकी थी। इस बुराई को समाप्त करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को एक नारा दिया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। देख रहे हैं यहाँ पे सरकार के प्रयास से लोगों में जागरूकता आई और सबने इस बात को स्वीकार किया कि हम बेटी को बचाएंगे और उसे पढ़ाएंगे भी। देश तभी आगे बढ़ेगा जब बेटा बेटी दोनों एक समान पढ़ेंगे, उनमें कोई भेदभाव नहीं होगा। सर्वत्र यानी हर जगह समानता की लहर लहराएगी, समानता यानी इक्वालिटी की, बेटा बेटी एक जैसे। ये आपको पूरा करना है बेटी युग में। और ये यहाँ पे देखो बेटी युग में उत्थान पूर्व पर्व है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखो बेटी पर शिक्षामय विश्व, इसके बारे में आपको जानकारी लिखनी है। तो बेटी युग में ये जो कविता का लाइन है वो तो आपको कविता याद करनी है और वैसे उसका लिख ही सकते हैं। तो देखो यहाँ पे उसका उत्तर दिया हुआ है, दूसरे का ये है। अब जानकारी लिखिए जो है वो मैं आपको बताती हूँ। बेटी पर्व क्या है? भारत की संस्कृति उत्सव संस्कृति के रूप में जानी जाती है। यहाँ देवता ही नहीं प्रकृति की भी पूजा की जाती है। प्राचीन काल से यहाँ बेटियाँ लक्ष्मी, सरस्वती, सीता, ये सीता है, ठीक है, सीता और सावित्री के रूप में पूजी जाती हैं। नवरात्र में तो कन्या पूजन का विशेष महत्व है। आधुनिक युग में उसमें इसमें कुछ कमी आई है जिसे शिक्षा द्वारा दूर करने के लिए सरकार प्रयास कर रही है, यानी कोशिश कर रही है। बेटी के जन्म पर उत्सव मनाकर उसे पढ़ाकर हम बेटी पर्व मना सकते हैं और नए भारत के निर्माण में अपना योगदान दे सकते हैं। शिक्षामय विश्व। शिक्षा शब्द संस्कृत भाषा के शिक्ष धातु से बना है, जिसका अर्थ है सीखना। मनुष्य जन्म से मृत्यु पर्यंत यानी मृत्यु के बाद कुछ न कुछ, ये कुछ अलग आएगा, फिर न और फिर कुछ, ठीक है, ये कुछ में न नहीं आएगा, कुछ के बाद न आएगा, कुछ न कुछ सीखता रहता है। यह प्रक्रिया विश्वव्यापी है, यानी पूरे विश्व में व्याप्त है। दुनिया में कहीं भी जाएं, शिक्षा का महत्व सर्वोपरि यानी सबसे ऊपर है। कहा जाता है कि शिक्षा ही ऐसी वस्तु है जिसे न तो चोर चुरा सकता है, न ही यह किसी को बांटी जा सकती है, न ही राजा द्वारा छीनी जा सकती है और न ही भार लगने वाली है। जिसे जित, इसे जितना खर्च किया जाए उतनी ही बढ़ती है। इसके द्वारा दुनिया में प्रत्येक स्थान पर यानी हर एक स्थान पर सम्मान प्राप्त किया जा सकता है। कहा गया है स्वदेशे पूज्यते राजा विद्वान सर्वत्र पूज्यते।
लड़का लड़की एक समान विषय पर आठ से दस वाक्य लिखिए। लड़का लड़की आज के आधुनिक युग में एक समान है। जो कार्य एक लड़का करता है उसे लड़की भी कर सकती है। आजकल लड़कियाँ सभी क्षेत्रों में लड़कों की बराबरी कर रही हैं। शिक्षा का क्षेत्र हो या उद्योग, राजनीति हो या प्रशासनिक कार्य, लड़कियों ने दिखा दिया है कि वह लड़कों से कम नहीं है। आज लड़कियाँ पायलट बनकर हवाई जहाज़ उड़ा रही हैं। कल्पना चावला जैसी लड़कियाँ अंतरिक्ष की सैर कर रही हैं। यही नहीं, वह राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री बनकर देश का नेतृत्व कर रही हैं। आज की लड़की सबला यानी कि सशक्त बन गई है। आवश्यकता है कि उन्हें शिक्षा के द्वारा और सशक्त बनाया जाए। ठीक है, मतलब सबला यानी मजबूत, अबला यानी होता है कमजोर। ठीक है, भाषा की ओर निम्नलिखित शब्द के युग्म शब्द बताओ और वाक्य में उचित शब्द लिखो। देखते देखो यहाँ पे गांव, उधर, घूमना, इसका देखो यहाँ पे गांव का, देखो यहाँ पे गांव गांव, ठीक है, गांव गांव बोलते हैं ना, गांव गांव। और उधर का क्या होगा, इधर, घूमना का फिरना, धन धान्य, ठीक है, इस तरीके से हम देखते हैं अभी। गांव गांव, इधर उधर का आएगा इधर, घूमना का फिरना, धन दौलत, है ना, जान। तो यहाँ पे देखो जान पहचान बोलते हैं ना, जान पहचान, तो पहचान के पहले क्या आएगा, जान, जान पहचान। कूड़ा, कूड़ा के आगे करकट, ठीक है, कूड़ा करकट बोलते हैं। फूल, तो उसके पहले क्या लगेगा, फल, फल फूल। घर के बाद घर घर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबका धन दौलत, अथक परिश्रम से उसने धन दौलत कमाई, बाजार से बहुत सारे खरीद कर लाए। यहाँ पे देखो ये सब हमें ऐसे ऐसे यहाँ पे धन दौलत दिया गया है, तो यहाँ पे देखो शब्द युग्म का प्रयोग किया गया है। बाजार से बहुत सारे क्या खरीद के लाए, यहाँ पे देखते हैं। चलो घूमना फिरना, यहाँ पे देखो सेहत के लिए घूमना फिरना अच्छा होता है। दीपावली में तीसरा देखो घर घर, घर घर ना, तो दीपावली में घर घर, यहाँ पे आएगा घर घर मिठाइयाँ बनती हैं। अंतर्जाल गांव गांव, तो यहाँ पे देखो अंतर्जाल की सुविधा गांव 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 में उपलब्ध है, दोनों जगह पे गांव गांव आएगा। और नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, फल फूल ना, तो यहाँ पे देखो बाजार में बहुत सारे फल, यहाँ पे आएगा फूल खरीद कर लाए। बच्चों ने मैदान पर फैला कूड़ा, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे करकट इकट्ठा किया, ठीक है। समारोह में सभी यहाँ पे देखो क्या है, जान पहचान और नीचे वाला इधर उधर। तो यहाँ पे देखो क्या आएगा, समारोह में सभी जान पहचान वालों को आमंत्रित किया। नेक्स्ट क्या है, बगीचे में आते ही सभी बच्चे इधर उधर दौड़ने लगे। जैसे यहाँ पे देखो नंबर्स दिए गए हैं फोर, यहाँ पे सेवन एट सब यहाँ पे मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाती हूँ। यहाँ पे देखो वन टू थ्री, फिर नीचे four five six seven eight, वैसे ही यहाँ पे नंबरिंग मैंने यहाँ पे डाल के रखा है। तो आप देखो वन से लेके एट तक, तो आपका, आपको आंसर बस उसमें लिखना है, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्नों में से एक प्रश्नों के एक उत्तर शब्द में, एक शब्द में उत्तर लिखिए, सॉरी एक शब्द में आपको उत्तर लिखना है। आज किसका युग है? बेटी का। किसकी कहानी सबको सुहानी लगती है? नानी की। अब कैसी जवानी दौड़ेगी? तरुण। सारे जग को कैसा करना है? शिक्षा में। सबके आंगन तक किसकी धारा पहुंचेगी? ज्ञान गंगा की। निम्नलिखित प्रश्नों प्रश्नों के एक वाक्य उत्तर लिखिए, एक वाक्य में उत्तर लिखिए, एक वाक्य में, वहाँ पे एक शब्द था, यहाँ पे एक वाक्य है। बेटी युग में कौन कौन पढ़ेंगे? बेटी युग में बेटा बेटी सभी पढ़ेंगे। शिक्षा पूरी कब होगी? बेटा बेटी जब शिक्षित, दोनों शिक्षित होंगे तब शिक्षा पूरी होगी। अब कोई कैसा नहीं होगा, अब कोई अनपढ़ नहीं होगा। बेटी युग किसका पर्व है? बेटी युग सम्मान, पुण्य और ज्ञान का पर्व है। जन जन का उत्थान पर्व कब होगा? जब सभी सबका सम्मान करेंगे तब जन जन का उत्थान पर्व होगा। व्याकरण भाषा अभ्यास देखते हैं समानार्थी शब्द। देखो बेटा बेटी पर्व अनपढ़ पुस्तक कलम समीक्षा देश। देखो तो बेटा का क्या होगा? पुत्र। बेटी का पुत्री। पर्व का होगा त्योहार। अशिक्षित, अशिक्षित यहाँ पे अनपढ़, अनपढ़ का अशिक्षित हुआ, ठीक है। पुस्तक का समानार्थी क्या है? किताब। लेखनी, तो कलम का क्या है? लेखनी। हमें क्या, मैं क्या बता रही हूँ आपको? समानार्थी शब्द। कलम का समानार्थी शब्द लेखनी। समीक्षा का यहाँ पे क्या है? आलोचना। और देश का क्या होगा? राष्ट्र। तो यहाँ पे देखो सबका समानार्थी शब्द दिया हुआ है। निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। देखिए कहानी, तो कहानियाँ, इरादा इरादे, बढ़ेगा बढ़ेंगे, पढ़ेगा पढ़ेंगे, गढ़ेगा गढ़ेंगे, बेटी बेट बेटियाँ, बेटा बेटे, चिड़िया तो चिड़िया ही होगा। देखो यहाँ पे कहानियाँ, इरादे, बढ़ेंगे पढ़ेंगे, गढ़ेंगे, बेटियाँ बेटे, चिड़िया, तो सबका बहुवचन ये है। प्रश्न ऊपर है, उत्तर नीचे है। विरुद्धार्थी शब्द देखो, शिक्षा का क्या होगा? अशिक्षा, आधी का पूरी, जवानी का बुढ़ापा, नई का पुराना, शिक्षित अशिक्षित, आना जाना, तरुण, यहाँ पे तरुण का क्या होगा? वृद्ध, ठीक है। यहाँ पे देखो सबका यहाँ पे उत्तर दिया हुआ है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। पावन, पावन का एक तो क्या होगा? पवित्र, यहाँ पे देखो तीन तीन लिखा है, पवित्र, शुचि, पुनीत, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा देखो हाथ, हाथ का क्या है? कर, हस्त, पाणी। और जग का क्या होगा? संसार, विश्व, भव, ठीक है। अब यहाँ पे गंगा, गंगा का क्या है? सुरसरी, भागीरथी, देव नदी, ठीक है। पुत्र का क्या होगा? सुत, आत्मज, नंदन। पुत्री का क्या होगा? सुता, आत्मजा, पुत्री, ओके।
हवा का क्या होगा? मारुत, वात, समीर। पवित्र, शुद्ध, पाक, ये पवित्र का ही है। ऊपर में देखो ये है प्रश्न आपका, ये प्रश्न है आठ, और इन आठों के उत्तर यहाँ पे दिए गए हैं नीचे। ओके, यहाँ पे आठों के उत्तर यहाँ पे दिए गए हैं। तो बच्चों यहाँ पे हमारे सारे प्रश्न उत्तर खत्म होते हैं। कोई भी डाउट रहे कमेंट सेक्शन में पूछिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिले। ओके, और अपने फ्रेंड्स साथ भी शेयर करना मत भूलिए।